हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल SMart teachers में। ये एक न्यूज़ है, ये एक पेपर की कटिंग है जो कि आज की डेट की है, यानी दो तारीख की है और अब तीन तारीख को उसे पोस्ट कर रहे हैं। तो एक सुझाव आया है, ये Supreme court की तरफ से आया है और उन्होंने जो शिक्षक भर्ती परीक्षाएँ हो रही हैं, जो टीचर्स की आजकल एग्ज़ाम्स हो रहे हैं, उसके बारे में बताया है कि जो शिक्षक हैं, शिक्षा एक मौलिक अधिकार है और जो यहाँ पे शिक्षक होने चाहिए वो काम चलाऊ नहीं होने चाहिए, योग्य शिक्षक ही होने चाहिए। इसी पे हम चर्चा करेंगे। जैसा कि इस समय माहौल गर्म है, शिक्षक भर्ती का चल रहा है और उसमें योग्य और अयोग्य की बात हो रही है, तो इसी पे हम लोग चर्चा करेंगे। तो जैसा कि इसमें आप देख पाएंगे, इसमें यहाँ Supreme court ने यहाँ तक कि उत्तर प्रदेश के नियुक्त शिक्षा सहायकों को शिक्षा का शत्रु करार दिया। यानी यहाँ पे हम साफ नहीं कहेंगे, उत्तर प्रदेश में नियुक्त शिक्षा सहायक आप समझ सकते हैं कोई ये किसकी बात की गई है यहाँ पे। तो शिक्षा शत्रु यानी <clears throat> तो वीडियो पे बने रहिए हमारे साथ। चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए। आते हैं इस न्यूज़ पे, पढ़ के सुना देते हैं आपको। इसमें लिखा गया है कि शिक्षा मौलिक अधिकार तो शिक्षक कामचलाऊ क्यों? योग्यता मानदंडों का पालन किए बगैर प्राइमरी स्कूलों में तदर्थ शिक्षकों की भर्ती करने से शिक्षा की गिरती गुणवत्ता पर Supreme court ने चिंता जताई है। कोर्ट ने कहा कि ऐसी नीतियों से सारा शिक्षा तंत्र खराब हो रहा है और देश का भविष्य बिगड़ रहा है। जस्टिस बी एस चौहान और जस्टिस दीपक मिश्रा की पीठ ने ये टिप्पणियां गुजरात सरकार की याचिका पर सुनवाई के दौरान की। ये गुजरात सरकार की एक सुनवाई चल रही थी, उसमें इन्होंने कहा है, कोर्ट ने कहा कि शिक्षा का मौलिक अधिकार लागू होने के बाद ऐसी नीतियों को अनुमति कैसे दी जा सकती है। तदर्थ शिक्षकों को भर्ती से शिक्षा का शिक्षा की गुणवत्ता गिर रही है। जिनके पास पर्याप्त योग्यता नहीं है उन्हें तदर्थ शिक्षक नियुक्त किया जा रहा है। कोर्ट ने नाराजगी जताते हुए कहा कि इस तरह के लोक लुभावन सिद्धांत से देश का भविष्य नहीं बर्बाद किया जा सकता। इन शिक्षकों की योग्यता क्या है? पीठ ने गुजरात सरकार की विद्या सहायकों की नियुक्ति के संबंध मामले की सुनवाई के दौरान कहा कि अनुच्छेद 21 ए लागू होने के बाद ऐसी नीति कैसे ला कैसे लाई जा सकती है। पीठ ने कहा कि उत्तर प्रदेश में भी ऐसे शिक्षा सहायक हैं, ये शिक्षा सहायक नहीं शिक्षा शत्रु हैं। जैसा कि Supreme court इन्हें पहले भी बोल चुका है। इससे पहले जो Supreme court तक शिक्षा मित्र गए थे उनको Supreme court ने ऐसा बोला था। तो साथ ही कोर्ट ने गुजरात को विद्या सहायकों की योग्यता संबंधी ब्यौरा पेश करने का आदेश दिया। राज्यों में प्राइमरी स्कूलों में तदर्थ शिक्षकों की भर्ती की जाती है और उन्हें नियमित शिक्षक से चौथाई वेतन दिया जाता है। शिक्षा का मौलिक अधिकार लागू होने के बाद ऐसी नीतियों को कैसे जारी रखा जा सकता है? तो आप लोग समझ गए होंगे इस वीडियो में क्या कहा गया है। ज़्यादा हम नहीं कहना चाहेंगे, वरना अभी हमारे वीडियो पे कुछ फालतू लोग कमेंट करने लगेंगे। तो आप लोग समझ सकते हैं इसमें Supreme court ने क्या कहा है। स्पेशली उत्तर प्रदेश को लेकर नहीं कहा है, ये सबको लेकर कहा है। गुजरात का ही केस है, ये गुजरात का का एक केस है वो जो कि Supreme court पे चल रहा है, उसी पे बहस की है और उसमें इन्होंने उत्तर प्रदेश का भी जिक्र किया है। तो आशा करते हैं वीडियो आपको पसंद आया होगा और इसमें हो शायद हमारे यहाँ के जो High court पे केस है तो उन लोगों तक भी ये वीडियो पहुँचे या फिर ये न्यूज़ पहुँचे तो वो लोग भी इस पे विचार कर सकते हैं। तो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए हमारे वीडियो को, लाइक कीजिए और चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ वीडियो को चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, जिससे आप हमारी जो नोटिफिकेशंस हैं वो आप मिस ना कर पाएँ। धन्यवाद, जय हिंद।